छह माह से वेतन नहीं मिलने के कारण एचईसी के मजदूरों में खासा आक्रोश देखने को मिल रहा है। मजदूर भूखमरी के कगार पर पहुँच गए हैं। प्रबंधन से बार बार मेहनताना की राशि मांगने के बावजूद भी प्रबंधन टाल मटोल कर रहा है। एचईसी मजदूर संघ के यूनियन नेता विकास तिवारी बताते हैं कि जो मजदूर एचईसी को आगे बढ़ाने में अपना अहम योगदान देते हैं, उन्हीं के हक के पैसे का प्रबंधन बंदरबांट कर रहा है। उन्होंने बताया कि पिछले छह महीने से वेतन नहीं मिलने के कारण मजदूर परेशान हैं और प्रबंधन बेफिक्र होकर अपनी कमाई में जुटा है। उन्होंने प्रबंधन पर गंभीर आरोप लगाते हुए कहा कि इस वक्त सबसे जरूरी मजदूर को वेतन देना है, लेकिन प्रबंधन वैसे ठेकेदार को पैसा दे रही है जिनको अभी पेमेंट करने की जरूरत नहीं है। विकास तिवारी ने प्रबंधन पर आरोप लगाते हुए कहा कि ठेकेदारों को सिर्फ इसलिए पैसा दिया जा रहा है क्योंकि इनके पेमेंट से प्रबंधन में बैठे अधिकारियों का कमीशन बनता है।
यहाँ पे सबसे बड़ी समस्या है कि हमारे यहाँ एक परमानेंट सीएमडी नहीं है, जिसके कारण बहुत सारे काम हेल्डअप हो रहे हैं। जो होने लायक काम भी है उसे लेंदी किया जा रहा है। आज हमारे यहाँ वर्करों के छः महीने से बकाया वेतन हो गया है और ऑफिसर का सात महीने का बकाया वेतन हो गया है, लेकिन यहाँ पे मैनेजमेंट के द्वारा उल जुलूल बातें की जा रही है और सही तरीके से यहाँ के वर्करों को ट्रीट नहीं किया जा रहा है। स्थिति ऐसी है कि यहाँ पे बाकी सभी कामों के लिए यहाँ के पुराने पुराने ठेका में जो काम वेंडर के तहत कराया गया था उन लोगों का पेमेंट किया जा रहा है, लेकिन यहाँ के मजदूरों की सैलरी के बारे में यहाँ की मैनेजमेंट नहीं सोच रही है।
उनको हमारी मांग से कोई दर्द नहीं है। अगर हमारा अगर पेट आज छः महीना से वेतन भुगतान नहीं हुआ है, उसे कोई मतलब नहीं है। भूखा है तो आज मजदूर भूखा है। आज हमें दर्द है, हमारे साथियों को दर्द हो रहा है, लेकिन जब मजदूर यहाँ आंदोलन करती है उस समय यहाँ के यूनियन जाके वहाँ वार्ता करती है। अभी अगर हम आंदोलन नहीं कर रहे हैं तभी क्यों नहीं वार्ता कर रही है? प्रबंधन से वार्ता करके पेमेंट कराना चाहिए।
मैनेजमेंट को हम यही कहना चाह रहे हैं कि मैनेजमेंट अभी अभी जो है एक्शन मोड में आए और छः महीना का वेतन अविलंब दे, ताकि मजदूर जो है उग्र आंदोलन के लिए बाध्य ना हो और उत्पादन प्रभावित ना हो।
छः महीने से हम लोग को वेतन नहीं मिला है, जिसके कारण हम लोगों का स्थिति बद से बदहाल हो गया है और परिवार चलाना बड़ा मुश्किल हो गया है। और प्रबंधन अगर इसी तरह का रवैया अपनाएगी तो आगे का कार्रवाई बहुत ही ज़्यादा उग्र होने की संभावना है।
उग्र।